हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों, अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपसे Telegram में पूछा था कि अगर आपका कोई इशू है, कुछ पता नहीं चल रहा बीएड काउंसलिंग के बारे में, तो आप मुझे ईमेल करके बता सकते हो। तो बहुत सारे यहाँ पे ईमेल्स यहाँ पे आई हुई हैं, तो उन सभी के ज़्यादातर कॉमन ही क्वेश्चन होते हैं। तो जो क्वेश्चन यहाँ पे दिख रहे हैं इन सभी के मैं आपको बताने वाला हूँ सोल्यूशन। ओके, और आज लास्ट डेट है फ़ीस पे करने की, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको एक लिंक मिल जाएगा फ़ीस पे करने का, वहाँ से भी आप ट्राई कर लेना। अगर फिर भी यहाँ से भी अगर फ़ीस पे नहीं होगी फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग की, तो आपको फिर एचपी में कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आज लास्ट डेट है, ठीक है। और बाकी दोस्तों अभी ये कुछ क्वेश्चंस हैं। इससे पहले एक और बात बता दूं कि जिन्होंने Telegram के ऊपर ज्वाइन नहीं किया वो Telegram के ऊपर फटाफट से ज्वाइन कर लो, क्योंकि जितने भी आ, मैंने आपसे कुछ पूछना होता है तब भी मैं वहीं पे होता पूछता हूँ, ठीक है। अगर कुछ आपको इन्फो देनी होती है तब भी मैं वहीं पे इन्फो देता हूँ, क्योंकि बार बार यूट्यूब के ऊपर वीडियो तो नहीं बना सकते, तो मैं Telegram के ऊपर अपडेट दे देता हूँ, ठीक है। तो आप Telegram के ऊपर ज्वाइन कर लो, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं। Telegram चैनल का नाम है Bharatupdates. ओके, चलिए फिर शुरू करते हैं। ये पहला जो आपका कमेंट है या ईमेल है या क्वेश्चन है, कोई भी है, सेकंड राउंड काउंसलिंग कब होगी? दोस्तों सेकंड राउंड की काउंसलिंग होगी 19 नवंबर से लेकर 23 नवंबर तक, ठीक है। 19 नवंबर से स्टार्ट होगी, यानी कि 19 से आप कॉलेज प्रेफरेंस भर सकते हो और 23 तक ये चलेगी, ठीक है। 24 को आपका रिज़ल्ट आएगा और 25 को जो है आप रिपोर्ट करना स्टार्ट कर सकते हो, मतलब 25 को आप कॉलेज में रिपोर्ट के लिए जा सकते हो, रिपोर्ट देने के लिए, ठीक है। यानी कि एडमिशन लेने लेने के लिए आप 25 को कॉलेज में जा सकते हो, ठीक है जी। ये हो गया आपका काउंसलिंग का शेड्यूल कि 19 से 23 तक आप अप्लाई करो, 24 को रिज़ल्ट, 25 से आप फिर रिपोर्ट करना आ, करने जा सकते हो कॉलेज में, ठीक है। सेकंड राउंड में कैसे अप्लाई करना है, तो दोस्तों सेकंड राउंड में कैसे अप्लाई करना है उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। जब नोटिस आएगा तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह से अप्लाई करना है। प्रोसीजर पूरा यही रहेगा, बस फ़ीस आपको पे नहीं करनी है, बाकी का सारा प्रोसीजर सेम ही रहेगा, ठीक है। बस फ़ीस पे आप नहीं करनी, नहीं क्या करनी, आपको ऑप्शन ही नहीं आएगा फ़ीस पे करने का, क्योंकि अगर आपने फर्स्ट राउंड में फ़ीस पे कर दी है तो सेकंड में दोबारा से फ़ीस पे नहीं करनी होती है, एक बार ही फ़ीस पे होती है, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला क्या करें? तो फर्स्ट अगर फर्स्ट राउंड में अगर कॉलेज आपको नहीं मिला है तो आप सेकंड राउंड में अप्लाई कर सकते हो, आप थर्ड राउंड में अप्लाई कर सकते हो, आप मॉपअप राउंड में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, आप ओपन राउंड में भी अप्लाई कर सकते हो। अभी बहुत सारे राउंड हैं जो हैं काउंसलिंग के होने हैं। तो फर्स्ट में कॉलेज नहीं मिला कोई बात नहीं, आपको सेकंड में मिल जाएगा, सेकंड में भी नहीं मिलेगा थर्ड में मिल जाएगा, थर्ड में नहीं मिलेगा ओपन में मिल जाएगा, ओपन में नहीं मिला फिर लास्ट वाला बचता उसमें मिल जाएगा, ठीक है।
तो ये यहाँ पे होता है। और अभी अगर नहीं मिला है कॉलेज को कोई बात नहीं, अभी जिनके रैंक हाई है, जिनके मार्क्स ज़्यादा हैं, हो सकता है कि उन्हीं उन्हीं को सीट्स मिली हों, ठीक है। बाकी आपको भी जल्द ही मिल जाएगी, नेक्स्ट में आपको अप्लाई करना पड़ेगा इसके लिए। एक बार फिर से बता देता हूँ कि फ़ीस आपकी सेकंड राउंड में नहीं लगती है, ना ही थर्ड में लगेगी, बस फर्स्ट फर्स्ट राउंड में फ़ीस लगती है। पाँच सौ रुपये जितनी फ़ीस लगी थी आपकी उतनी फ़ीस लगती है, बाकी फ़ीस आगे नहीं लगती है, ठीक है। और अब आगे आपका एक और क्वेश्चन था, और आपका एक क्वेश्चन था दोस्तों कि फ़ीस कितनी है। तो फ़ीस गवर्नमेंट की पाँच हज़ार रुपये, ठीक है, और सेमेस्टर सॉरी प्राइवेट की जो है वो है तीस हज़ार अस्सी रुपये। अच्छा, इसके बाद एक और क्वेश्चन यहाँ पे आपका आ रहा था कि ये जो फ़ीस है इसके बाद अलग से फ़ीस लेंगे वो फर्स्ट सेमेस्टर की या नहीं। तो दोस्तों देखो, आपकी दो साल की अट्ठानवे हज़ार फ़ीस होती है, ठीक है, जैसे कि प्रोस्पेक्टस में बताया जाता है अट्ठानवे हज़ार, तो एक साल के आपके हो गए अड़तालीस हज़ार, तो अड़तालीस में से आपने तीस तो दे दिए अभी, और उसके बाद आपको अट्ठारह देने हैं, और फिर आपकी एक साल की फ़ीस कंप्लीट वो हो जाएगी, ठीक है। मतलब वो आगे आप जो है थोड़े थोड़े करके भी पैसे दे सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको इकट्ठे देने हैं, जितने भी आगे के बचे वो इकट्ठे देने हैं, थोड़े थोड़े करके भी आप दे सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि अठारह तो अठारह ही दो, आपको नौ नौ करके दे दो, बाकी कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। सभी ऐसे करते हैं, सभी के पास इतने पैसे नहीं होते कि सीधा एक लाख रुपए वो ऐसे दे देंगे, ठीक है, थोड़े थोड़े करके भी आप दे सकते हो, ओके। और दोस्तों एक और था कि जिनको कॉलेज मिला है, फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला है, बट उनको वो कॉलेज नहीं चाहिए, है ना, तो वो क्या करें। तो दोस्तों देखो, उसके लिए एक तो ऑप्शन ये है कि वेरिफिकेशन होने के बाद भी ऑप्शन आता है वहाँ पे चेंज या मॉडिफिकेशन का, ठीक है, ऐसे भी ऑप्शन आता है। दूसरा, आप जो है एचपीयू से एक बार कंफर्म कर लेना, ठीक है। वैसे फ़ीस पे करने के बाद एक ऑप्शन ये भी आ रहा है कि आप चेंज या मॉडिफिकेशन तो नहीं करना चाहते हो कॉलेज में, तो वो ऑप्शन आ, आ रहा है। या आप दूसरा आ, ऐसे भी हो सकता है, आई थिंक मुझे लगता है कि अगर आप जैसे फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला, आप वहाँ पे रिपोर्ट ना करने जाओ तब भी आप सेकंड में अप्लाई कर पाओगे, बट उसके लिए आपको एचपीयू से कंफर्म करना पड़ेगा ये बात, ठीक है। अगर किसी ने ऐसा किया है, पूछा है एचपीयू से, तो कमेंट करके बता देना, ठीक है, कि अगर हमको कॉलेज मिला है, हम नहीं जाना चाहते उस कॉलेज में, सेकंड राउंड में अप्लाई करना चाहते हो, तो बिना वेरिफिकेशन के भी कर, कर सकते हैं अप्लाई, ये वेरिफिकेशन उसके लिए करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो ये आपको एचपीयू से कंफर्म कर लेना। अभी उन्नीस को है दूसरी राउंड की काउंसलिंग, तो इसके बीच बहुत ज़्यादा टाइम है, आप कभी भी पता कर सकते हो एचपीयू से, ठीक है। और इसके बाद जो है अब कहाँ कितनी सीटें बची हैं, कैसे देखनी है आपको, ओके। तो दोस्तों ये अभी आज लास्ट डेट है फ़ीस पे करने की। इसके बाद दोस्तों एक नोटिफिकेशन आता है, उसमें आपको पूरा पता चल जाएगा कि गवर्नमेंट की, यहाँ पे कमेंट भी आया था कि गवर्नमेंट की सीटें बची हैं या नहीं बची हैं, तो वो अभी पता नहीं चलेगा, वो पता चलेगा आज, आज लास्ट डेट है, आज के बाद कभी भी नोटिफिकेशन वो आ सकता है कि, कि कहाँ पे कितनी सीटें बची हुई हैं, यानी कि शिमला में कितनी बची हुई हैं, गवर्नमेंट सीटें किस कैटेगरी की बची हुई हैं, है ना। और दूसरा आएगा आपका धर्मशाला, धर्मशाला में कितनी सीटें बची हुई हैं, सब कुछ वहाँ पे बताया होता है कि इस कॉलेज में इतनी सीटें बची, चाहे वो प्राइवेट कॉलेज हो चाहे वो सरकारी कॉलेज हो, ठीक है, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, दोनों का बताया होता है इस नोटिफिकेशन में कि इस कॉलेज में इतनी सीटें बची हुई हैं, है ना, और इतनी सीटें भर गई हैं, सब कुछ बताया होता है। हर एक हिमाचल में जितने भी बीएड के कॉलेज हैं उन सभी कॉलेजेस के नाम वहाँ पर होंगे और उनके सामने उनकी सीटें भी लिखी होंगी कि कितनी सीटें फ़िलहाल बची हुई हैं, कितनी भर गई हैं, ठीक है। तो वो नोटिफिकेशन आता है, वो मैं आपको बाद में बता दूंगा जब नोटिफिकेशन आएगा। फ़िलहाल नोटिफिकेशन आज तो नहीं आएगा क्योंकि अभी लास्ट राउंड, आज लास्ट डेट है फ़ीस पे करने की, उसके बाद ही कॉलेजेस से वो लिस्ट आई थिंक जाती होगी एचपीयू, और एचपीयू में फिर वो लिस्ट बनती होगी, ठीक है। क्योंकि फिर फाइनल लिस्ट तभी आती है कि इतनी सीटें यहाँ पे बची हुई हैं, है ना, और इतनी सीटें यहाँ पे खाली जो हैं रह रही हैं, ओके। हाँ, और एक और था आपका जो मैं यहाँ पे नहीं लगा पाया कि जिनका अभी ग्रेजुएशन का रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है, तो वो फर्स्ट राउंड के लिए अप्लाई नहीं किया था उन्होंने, तो वो क्या सेकंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं? तो जिन्होंने फर्स्ट के लिए अप्लाई नहीं किया तो वो सेकंड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और कईयों के यहाँ पे क्वेश्चन थे कि अभी रिज़ल्ट आया था उनका और डीएमसी नहीं आई है तो कैसे एडमिशन होगी, तो आपके ग्रेड कार्ड से एडमिशन हो जाएगी, ठीक है, ग्रेड कार्ड से एडमिशन हो जाएगी, होनी चाहिए। और एक बार आप कॉलेज जहाँ पे आपका नंबर पड़ रहा है, अभी पड़ेगा सेकंड राउंड में, वहाँ से आप कंफर्म कर लेना, ठीक है। वैसे हो जाएगा, ग्रेड कार्ड से काम चल जाएगा, ठीक है। अगर डीएमसी ही मांगेंगे तो फिर आपको वो देनी ही पड़ेगी। तो उससे पहले क्या करना, जो आपको कोई कॉलेज मिला होगा वहाँ पे पूछ लेना कि ये चल पड़ेगी या नहीं चल पड़ेगी। वैसे चलना चाहिए ग्रेड कार्ड, कोई कॉलेज तो समझ जाते हैं बात को कि अभी तक रिजल्ट आया है अभी अभी, तो डीएमसी लेने में आने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो कोई कोई कॉलेज तो समझ जाते हैं बात को, बाकी आप एक बार उनसे कंफर्म कर लेना, वैसे हो जाता होगा ऐसे, ठीक है। और बाकी कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अलो करते हैं ऐसे या नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की कुछ अपडेट्स और आप सभी के कमेंट्स, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.